दोस्तो आज हमारा ट्रिप शुरू हाता है सुभे 10 बच करके 22 मिनट पे हम लोग मुक्तेश्वर से निकले और मुक्तेश्वर से निकलने के बाद अभी हम आए हैं भालुगार वाटरफॉल जो की पूरे नैनिताल डिस्टिट पे सबसे बड़ा वाटरफॉल है यहां पर आपको एक वाटरफॉल के लावा भी कई सारी चीजे देखने को मिलेंगी जैसे यहां के लोकल सब्जी है आलू है दोबी है और आपको फूर्ट से यहां पर बहुत सारी देखने को मिल जाएंगे पुलम बेर काफल हिसालू किलमोडा इसलिए बने रही है हमारे सब्सक्राइब जरू कीजिए अब हम लोग निकलने वाले हैं यहां से जाएंगे हम भालूगाड वाटरफॉल अभी हमने लगित रख लिया क्लाइन का बस आप यहां से थोड़ी देर में मेरे विदिन फाइब मिनेट केंडर हम निकल जाएंगे बालूगाड वाटरफॉल आपको दिखाएंगे खलाल यहां से हम निकल जाते हैं कि हुने वाली है आलू की पैकिंग और मैं ले रहा हूं पांस किलो आलू जो कि मुक्तेश्वर का पहाड़ी आलू है वह मेरे को भाई ने अच्छे रेट पे दे दिया वीस रुपे किलो और मैं आपको दिखाऊंगा आलू किस वेराइटी का हैं कि अगर आप कभी भी मुक्तेश्वर टूर पर आएं तो भालूगार जरूर आएं बालूगार अपने आप में नेनिताल के सबसे खुपसूरत ब्यूटी जो आप देखेंगे यहां पर यह जो पेड़ आप देख रहे हैं यह बांस का पेड़ हमारे पहाड में आप लोग कहत क्याष्य करें कि हमारी समझने नहीं आता है कि बांस का तो मैं आपको बताना चाहता हुँ यहे बांस का पेड आर इस पेड़ की सबसे बड़ी खासित कि अगर इस पेड़ को काटा जाएगा तो इसके अंदर से कम संब 2 बालटी पानी नेगलेगा इस पेड़ की पोरी प्रवाइनली दोस्तों अभी मैंने आपको चीड का पेड और बांच का पेड दिखाया अभी मैं आपको और भी बहुत सारी चीजे दिखाऊंगा छोटी-छोटी चीजों से अफगत कराऊंगा फूरे उत्राखंड को विजिट कराऊंगा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा लाइक कीजिएगा अगर आपको स्वती ट्रेवल्स पसंद आता है तो जल्दी सी जल्दी कमेंट सेक्शन में जा करके आप बुकिंग के लिए भी इंक्वारी कर सकते मेरा मुबाइल नंबर है 7428-0291 अभी दोस्तों हम छोटे से जंगल ट्रेकिंग की जा रहे हैं हल्की सी एक ट्रेकिंग है थोड़ा जंगल विजिट करके आते हैं कि जंगल में मैं आपको बहुत सारी चीजों से रुब्रू कराऊंगा यह चीजें आपको उत्राखंड के अंदर सायद आप हजारों बार उत्राखंड आये होंगे लेकिन आपको ये चीज़ करेंगे तो यह आपको करंट मार देगा यह देखे अभी यह थोड़ा बड़ा हो गया पौधा इसलिए आपको लग रहा होगा कि यह इतना असरदार नहीं है बट फिर भी अगर आभी आप इसको टाच करेंगे तो यह आपको करंट मारेगा और दूसरी बात मैं आपको बता ये भी है कि हम लोग इसके सबजी बनाते हैं उत्राख खंड के अंदर 99 परसेंट लोगों को ये पता होगा कि हम लोग बिच्चु घास की सबजी बनाते अब सब्जी कैसे बनाते हैं वो रेसिपी में आपको बता दूँगा बाकी फिलहाल मैंने आपको ये बिच्छो घास दिखा दी हैं जिसको देख करके अक्सर लोग डर जाते हैं घबरा जाते हैं बच्पन में जब छोटे बच्चे सैतानी करते हैं तो उसने मम्मी उनको सबक झकरिक खाने के लिए गंड की रूप में इसका प्रियोग किया जाता है कि हमा चूके है किलमॉरा जिसकी बात बता रहा था किलमॉरा की फूरी की वह जो होता है यह पहाड़ी हमालययन एरिया की 3000 मीटर की उज़ाई पर पाई जाने वाला एक बहुत खुबशूरत और सांदार फल है जिसको खाया जाता है सायद आपने ये कभी खाया नहीं होगा लेकिन जरूर मैं विश्वास दिलाता हूँ आपको दोस्तों अगर आप मेरे साथ आते हैं प्रैवलिंग करते हैं तो जरूर मैं आपको ये सारी चीजे से अबगत कराऊंगा ये सारी चीजों का टेस्ट करवाऊंगा यह free of cost है इसका कोई charges नहीं है इसको बोलते हैं किलमोडा यह किलमोडा हिमालेयन एरियाज के लगवग यह मान के चलिए कि तीन हजार मीटर की उचाई पर समुद्र तल से उन जगों पर यह आपको ज्यादा मातरा में मिलेगा जैसा आप यहां पर देख सकते हैं जिक खिलमोडा हो रखा है और इस किलमोडे को हम लोग खाएंगे अभी आप देख सकते हैं यह है किलमोडा मैंने हाथ में तोड के रख बहुत खटा मेठा दोनों सामिल हैं आप लोग इसको नमक लगा करके खा सकते हैं मैं थोड़ा सा और खा लेता हूँ एक्षिली बहुत टेस्टी होता है यह देखे इसको खाने का अपना एक अलग मज़ा है पहाड में कभी आपको बॉमिटिंग हो रही हो कोई ऐसा इस्यू हो रहा हो ट्रैबलिंग करते हैं अगर आपको यह फूरुट मिल जाता है तो मुझे लगता है कि 99% आपको बॉमिटिंग नहीं होगी यह मेरा वादा है इसलिए इसक किलमोरा के बगीचे में यह किलमोरा जो है इसकी जड़ होती है यह बिक्ती है और एक कैंसर की दवाई बनाने के काम आती है यह आप देख सकते हैं अगर आप कभी अगर पहार की तरफ आएं तो इस तरीके से फूरुट होता है किलमोरा इसको बोला जाता है आपको साइद किसकी जांकारी नहीं होगी बट मैं आपको इस तीच से ज़रूर रोपरू कराओंगा यह देखिए आप पूरा किलमोरे का भगीचा है और सारे देखिए शामने वाले पेर पे बी किलमोरा लगे है और हम भी आप किलमोडा खाते हैं यह देखिए यह हमने हाथ में रख दिया है और अब हम इसको तू मस्टेस्टी यह फ्रूट जैसा कोई फ्रूट ही नहीं है काफल, हिसालू, किलमोडा फ्री ऑफ कोस्ट उत्राखंड में आएं सती ट्रेवल्स को फॉलो जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट जरूर कीजिएगा कैसा लगा आपको उमारा वीडियो देरे अपनी गाड़ी की तरफ को बढ़ रहे हैं क्योंकि मैं अच्छे से बिजिट करें अगर कोई अच्छा आपको घूमाने वाला हो तो आप बैस्ट तरीजे से पूरे उत्राखंड को एक्स्प्लोर कर सकते हैं जैदातर लोगों को मैंने देखा है कि वो उत्राखंड दस बार या पंद्रा बार आ चुके हैं लेकिन उनके पास कोई जानकारी नहीं है उनको को जैसा गाइड नहीं मिलता है तो आप फाइदा उठासा सकते हैं एक बार और कहूंगा आपसे आप्से आप जब भी में ज़रूर बताए मुझे जा फिर मेरे phone number मेरे contact number पर contact कीजिएगा मैं आपको हर चीज से रूबर उपर आपको आज का जो जंगल ट्रेक था वो फिलाल हमारा complete हो चुका है अब हम लोग यहां से निकलेंगे direct काठ गोदाम हल्दवानी की तरव क्योंकि मेरे client की train है साम को आठ वजेगे इसलिए क्या है कि हमें थोड़ा सा जाम की कंडिशन को देखते हुए हमें थोड़ा सा पहले से निकलना होगा जैसे हमारे पास दो गंटे का टाइम है अकर दो गंटे हमें जानने में लगते हैं तो प्रूड आप कमेंट सेक्षिन में जा करके मुझे कमेंट करके बदा सकते हैं बाकि जितनी कोशिस हो सकेगी सती ट्रेवल सा आपकी सान हमेशा रहेगा दीपक आपकी सेवा में हमेशा पत्तर रहेगा जै हिंद जै भारत जै उतराखन